Hello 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 everyone, welcome to our channel lets practice together. आज जो problem of the day है वो है कि आपको एक एरे दिया हुआ है और आपको हर एक एलिमेंट के लेफ्ट साइड में स्मॉलर वैल्यू फाइंड करना है। जैसे कि अगर 4 है, 4 के लेफ्ट साइड में स्मॉलर वैल्यू क्या है, आप बोलोगे 2 है, 3 है, तो हम लोग क्या रिटर्न करें? तो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि आपको स्ट्रिक्टली स्मॉलर वैल्यू रिटर्न करना है। हमने सिमिलर क्वेश्चन 2 दिन पहले बनाया था जहां पर हम लोगों को एरे के राइट साइड में ग्रेटेस्ट नंबर फाइंड करनी थी। ये सिमिलर टू दैट क्वेश्चन है और वहां पर भी मैंने बताया था आपको कि अगर ऐसा कभी क्वेश्चन आए ना कि हम लोगों को कुछ सर्च करना हो या फिर कुछ स्मॉलेस्ट नंबर ग्रेटेस्ट नंबर निकालना हो तो हम लोग बाइनरी सर्च की तरफ जाएंगे। हमारा अप्रोच जो होगा वो बाइनरी सर्च की तरफ होगा। अब आप खुद समझिए कि हम लोग कौन सा ऐसा डेटा स्ट्रक्चर यूज करें जहां पर हम लोग आसानी से बाइनरी सर्च लगा सकते हैं। बाइनरी सर्च लगाने के लिए जो बेसिक मेथड होता है, जो बेसिक रिक्वायरमेंट होता है, वो क्या है कि आपका जो एरे है वो सॉर्टेड रहना चाहिए। तो अगर हम लोग 5 के लेफ्ट साइड में सारे एलिमेंट्स के लिए चेक करें तो सारे एलिमेंट्स 5 के लेफ्ट वाले सॉर्टेड में होने चाहिए और हम लोग उसमें बाइनरी सर्च लगा के जस्ट इमीडिएट स्मॉलर नंबर या इमीडिएट ग्रेटर नंबर निकाल सके। तो हमारे पास कौन-कौन सा डेटा स्ट्रक्चर रहता है, जैसे स्टैक है, क्यू है, हीप है, सेट है। तो हम लोगों को पता है स्टैक और क्यू में ना हम लोग सॉर्टेड बाद में एक एक्स्ट्रा फंक्शन लगा करके करना पड़ेगा, मतलब हम लोगों को एक फंक्शन एक्स्ट्रा लग गया तो हमारे पास ये दोनों कट गए। कौन कौन से बचे हमारे पास? बचे हीप एंड सेट। तो हीप जो है उसमें सही है कि आप जो भी एलिमेंट डालो वो सॉर्टेड मैनर में कर देता है, मगर हम लोगों के पास मीन है, मैक्स है, मगर बाइनरी सर्च लगाने का हम लोगों को फैसिलिटी नहीं दिया गया है। हम लोग इसमें एलिमेंट को पॉप कर सकते हैं और अगर आप एक बार पॉप कर दिए that means you lost that element. So हमारे पास एक ही ऑप्शन बचा, वो बचा हमारा सेट। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एक आंसर ले लेते हैं जो रिटर्न टाइप है हमारा वेक्टर इंट, सेम हम लोग वेक्टर इंट का एक वेरिएबल बना लिए और जो है हम लोग सेट यूज करेंगे इंटीजर टाइप, इसलिए हम लोगों ने लिख दिया सेट इंट एस। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए आपको एल्गोरिदम पता है, हम लोग क्या करेंगे, हर एक एलिमेंट के लिए पहले चेक करेंगे कि क्या सेट में कोई भी ऐसा एलिमेंट है जो इससे जस्ट इमीडिएट छोटा है। वही अगर है तो हम लोग उसको आंसर में पुश करेंगे, नहीं है तो -1 पुश करेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन एंड सिंपल सा आंसर। तो हम लोग क्या किए, एक फॉर लूप लगाए, कहां से कहां तक चलेंगे, ये सारे एलिमेंट के लिए चेक करना है। So I equals to 0, I less than n and I plus plus. अब हम लोग जो है ना, पता है कि अगर हम लोग लोअर बाउंड और अपर बाउंड फंक्शन यूज करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि वो रिटर्न क्या करता है, किस टाइप में रिटर्न करता है। तो जो हम लोगों का लोअर बाउंड और अपर बाउंड है ना, वो आपको देता है एक पॉइंटर, पॉइंटर उस एड्रेस मतलब एलिमेंट का पॉइंटर। जैसे कि अगर हम लोग 4 को खोज रहे हैं तो वो 4 रिटर्न नहीं करेगा, उसका एड्रेस रिटर्न करेगा, करेक्ट। तो उसका टाइप क्या होना चाहिए, पॉइंटर टाइप होना चाहिए। तो हम लोगों के पास c++ में ऑटो दिया हुआ है कि जो भी टाइप है उसका वो ऑटोमेटिक ले लेगा। तो हमने लिखा auto and let's call it index. हालांकि ये इंडेक्स नहीं रिटर्न करेगा, ये एड्रेस रिटर्न करेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बोलेंगे कि आपको जो भी हम एलिमेंट पास कर रहे हैं ना, उसका आप इमीडिएट ग्रेटर नंबर हमको रिटर्न कर दो।
तो लोअर बाउंड क्या रिटर्न करेगा, अगर हम लोग बोल रहे हैं कि आप हमको टू खोज करके दो, तो अगर उस सेट में कोई भी टू से बड़ा एलिमेंट है ना तो हमको वो उसका एड्रेस दे देगा, जस्ट इमीडिएट बड़ा वाला का एड्रेस दे दिया। अब आप खुद सोचिए कि हमारे पास टू थ्री फोर है, हमें थ्री फाइंड करना है, हमने खोजा लोअर बाउंड फॉर थ्री, ये रिटर्न किया फोर, क्योंकि हमारे सेट में टू थ्री फोर था सपोज, अभी नहीं है, मैं बस एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि हमारे पास टू है, थ्री है, फोर है, हमने बोला लोअर बाउंड फॉर थ्री निकाल के दो, तो वो क्या निकाल के देगा, वो हमें फोर निकाल के देगा, क्योंकि लोअर बाउंड का मतलब होता है जो इमीडिएट ग्रेटर नंबर है ना वो फाइंड करके देगा। और ये लोअर बाउंड हमें कैसे हेल्प करेगा इस क्वेश्चन को बनाने में, चलिए देखते हैं। तो हमने क्या लिया, इंडेक्स ले लिया। तो जब स्टार्टिंग के लिए हम लोग देखेंगे टू वैल्यू के लिए, तो क्या इंडेक्स कुछ भी रिटर्न करेगा? नहीं रिटर्न करेगा, क्योंकि हमारा तो सेट खाली है। जब सेट खाली है तो ये रिटर्न करके देगा आपको एस डॉट बिगिन। तो हम लोग बोलेंगे कि अगर इंडेक्स जो है इक्वल इक्वल है एस डॉट बिगिन का, तो इसका मतलब है कि सेट में कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं है जो टू से छोटा है। तो अगर ऐसा केस है तो हम लोग क्या करेंगे, simple answer dot push back minus one करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन में ही दिया है अगर ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं है then just print minus one. तो हम लोगों ने आंसर में माइनस वन को रख लिया। एल्स हम लोग कुछ कुछ करेंगे, और अगर ये इफ केस में गया पहला एलिमेंट के लिए टू के लिए, तो वो तो माइनस वन हमारे आंसर में चला गया। अब ये टू को हम लोग क्या करेंगे, अपने सेट में भेज देंगे। तो ये एल्स केस के बाद हम लोग लिखते हैं एस डॉट इंसर्ट हमारा ए आर आर आई। तो अभी क्या हुआ, पहला केस में ये जो टू था ये हमारे चला गया सेट में। तो अभी हमारे पास सेट में क्या है, सिर्फ और सिर्फ टू है। ठीक है, नेक्स्ट एलिमेंट गया थ्री के पास, थ्री क्या, S dot lower bound three. तो आप बताइए कि सेट में क्या कोई भी ऐसा वैल्यू है जो थ्री से जस्ट बड़ा है? बोलेगा नहीं, कोई भी बड़ा नहीं है। तो ये देखा टू है, तो टू के बाद क्या रिटर्न करेगा, ये टू का नेक्स्ट जो भी हमारा एस डॉट एंड बोल सकते हो आप, वो पॉइंटर रिटर्न कर देगा, वो एड्रेस रिटर्न कर देगा, क्योंकि अगर यही बड़ा है, यही मान के चल रहा है, टू तो रिटर्न नहीं कर सकता ना, क्योंकि टू से थ्री छोटा है, मतलब टू थ्री से छोटा है, राइट। लेकिन हम लोग लोअर बाउंड में क्या खोजते हैं कि थ्री से बड़ा एलिमेंट खोज के दो, तो ये क्या रिटर्न करेगा, एस डॉट एंड रिटर्न करेगा। लेकिन हम लोग को क्या चाहिए था, जस्ट उसके पहले वाला इंडेक्स, हम लोगों को टू चाहिए आंसर में। तो हम लोगों ने क्या किया कि जैसे ही आपको बड़ा वाला वैल्यू दिया, नेक्स्ट ग्रेटर देन, हम लोगों ने क्या किया, इंडेक्स को एक डिक्रीज किया और हमने क्या किया, उसको ही आंसर में पुश किया। अब मैंने आपको बताया कि इंडेक्स क्या रिप्रेजेंट करता है, एड्रेस को रिप्रेजेंट करता है, और अगर हम लोग उसका एलिमेंट चाहिए तो हम लोग पुश बैक क्या करेंगे, उसके एलिमेंट उसके वैल्यू को चाहिए तो हम लोग यूज करेंगे एस्ट्रिक साइन। ये अगर आपने बेसिक पॉइंटर पढ़ा है तो आपको ये पता होगा, एंड दैट्स इट, यही आपका आंसर हो गया। आप क्या करो, इस फॉर लूप के बाद रिटर्न कर दो अपने आंसर को, and believe me this is the answer for this question. अब हम लोग क्या किए, तो हम लोगों ने देखा थ्री जो है उसके लिए क्या आया, टू आंसर आ गया, और अब हमने अपने सेट में थ्री को भी इंसर्ट कर दिया। परफेक्ट, थ्री को भी हमने इंसर्ट कर दिया। अब जब फोर के लिए गए, सेम फोर के लिए इमीडिएट क्या है, कुछ भी नहीं है, तो ये नेक्स्ट यहाँ वाले को रिटर्न करेगा, इसके एड्रेस को रिटर्न करेगा। लेकिन हम लोगों को क्या चाहिए, इसके जस्ट पहले वाला चाहिए। हमने फिर से इंडेक्स माइनस माइनस किया और आंसर को पुश किया, और फिर हम लोगों ने इंसर्ट कर दिया फोर। सेम हम लोग फाइव के लिए करेंगे। आई होप अभी आपको समझ में आ गया होगा। तो हम लोग चलिए कंपाइल एंड रन करके देखते हैं।
और कंपाइल एंड रन किए तो यस हमारा सही है। And let's submit the code and आपको problem solve successfully. I hope आपको समझ में आया होगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे डायरेक्ट जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम में, हमारा जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कल फिर मिलते हैं नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए good bye, stay blessed, stay safe and keep coding.